Hello dear students, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। तो यहाँ देखेंगे हम एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका भाषा भारती kaksha 8 जो आपको यहाँ पर वर्तमान में ली हुई है। यदि आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये हमारा इस वीडियो में अठारहवां पार्ट होने वाला है। इससे पहले हमने सत्रह पार्ट तक का हल डाल दिया है। लास्ट में आप वीडियो के माध्यम से पता कर सकते हैं कि कैसे आप सभी पार्टों को एक साथ में देखेंगे। तो यहाँ पर ये पार्ट अठारह है जिसका नाम है युद्ध गीता। सबसे पहले हम इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लगाएंगे, फिर इसके बाद मेन प्रश्न लगाएंगे। तो यहाँ पर ये पहला प्रश्न है, मरकट शब्द का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है आपका बाजार, बंदर, मगर या फिर महल। तो इसका सही लगा लीजिए आप, इसका मतलब होता है बंदर। रामायण में आपने कई बार सुना होगा। इसके बाद नहीं देखी तो आप यहाँ पर सुन लीजिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, आप देखेंगे, अस कही सन्मुख फौज रंगाई, पंक्ति में आपको रेखांकित शब्द का विलोम शब्द बताना है। ऑप्शन है सुमुख, यहाँ पर अमुक, विमुख या समुख। तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीसरा। अगला है, विभीषण किसके मित्र थे? रावण के, बाली के, सुग्रीव के या राम के? तो यहाँ पर ये आपको आंसर देना है, ठीक है। तो किसके मित्र थे यहाँ पर? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला है, आदि कवि किसे कहा जाता है? सूरदास, वाल्मीकि, सूर यहाँ पर तुलसीदास या भभूति। तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दूसरा। पांचवा है रघुपति, यहाँ पर ये लिखा है आपका, यहाँ और ऊपर को कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये अच्छे से देख लीजिएगा, यहाँ पर दिख रहा होगा आपको। तो यहाँ पर लिखा है, ठीक है, यहाँ पर ये वाला है, रबनु रथी ब्रथ रघुबीरा देखी विभीषण भव अधीरा। इसमें आपको मात्राओं की गणना करनी है और ये बताना है कौन सा छंद है। ऑप्शन है आपका सोरठा, दोहा, रोला या चौपाई। तो इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चौपाई। इसके बाद हमारे अगला क्वेश्चन जो है वो रिक्त स्थानों का है, तो उनको देख लेते हैं क्या क्या दिए गए हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा है आपका, ऊपर सब दिए गए हैं और नीचे भरने के लिए दिया गया है। तो पहला है आपका, रामायण की रचना किसने की थी? तो इसका हो जाएगा आपका महर्षि वाल्मीकि। दूसरा है आपका, युद्ध गीता पाठ के अनुसार अपना संशय श्री राम के सम्मुख रख रख देते हैं। तो क्यों रख देता है यहाँ पर? सुग्रीव। इसके बाद अगला है आपका आठवां, पयोधि शब्द में संधि होगी, तो कौन सी? इसका हो जाएगा आपका विसर्ग। नौवां है आपका, जिस समास के दोनों पद प्रधान होते हैं उसे समास को क्या कहते हैं? तो इसका हो जाएगा द्वंद्व। लास्ट है मनहु, इस वाले में आपको ये बताना है कि कौन सी पंक्ति में कौन सा अलंकार है। तो इसका आपका आंसर हो जाएगा अलंकार में उत्प्रेक्षा। तो एक बार वो देख लीजिए, पहले वाले में आपका हो जाएगा यहाँ पर रामायण की रचयिता वाल्मीकि, दूसरा हो जाएगा आपका संशय वाले में हो जाएगा सुग्रीव, तीसरे वाले में हो जाएगा आपका विसर्ग, चौथे वाले में हो जाएगा द्वंद्व और लास्ट वाले में हो जाएगा आपका उत्प्रेक्षा। आशा करते हैं आपने अच्छे से आंसर भर लिए होंगे। ग्यारहवां क्वेश्चन है, तुलसीदास ने अपने ग्रंथों में जो ग्रंथों की रचना की है उसमें मुख्य जो केंद्र है किसे रखा है? तो इसका हो जाएगा भगवान राम को।
ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका बारह है। तो यहाँ लिखा है श्री राम ने के श्री राम ने धर्मरथ का जो सारथी है किसे बताया है? तो इसका आंसर लिखेंगे हम, तो ईश्वर भजन को बताया है। इसके बाद अच्छे से याद करते चलिएगा। इसके बाद हम तेरहवां क्वेश्चन देख लेते हैं। तो यहाँ पर ये लिखा है आपका, यहाँ पर नाथ ना रथ ना ही तनपद त्राट, यहाँ पर त्राना के ही विधि जिभा वीर बलवाना। इस आपको पंक्ति का अर्थ बताना अपने शब्दों में। तो इसका आंसर लिखेंगे हम, देखिए यहाँ पर लिखेंगे हे नाथ, यहाँ से लिखेंगे हे नाथ आपके पास ना तो रथ है, ना तन पर कवच है और ना ही पैरों में जूते हैं, ऐसे में आप रावण से कैसे युद्ध जीत पाएंगे? तो इसका ये आंसर हो जाएगा, अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन ये है हमारा, तो यहाँ लिखा है रावण ने युद्ध भूमि में आकर क्या घोषणा की। ठीक है, तो यहाँ पर इसका आंसर लिखेंगे। तो यहाँ पर लिखेगा आंसर इसका, हे उत्तम योद्धाओं सुनो, तुम बानर भालू समुदाय का नाश करो, मैं दोनों राजकुमार भाइयों को मारूंगा। तो ये किया था उसने। तो ये आंसर देख लीजिए अच्छे से, नोट डाउन कर लीजिए इन दोनों को। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर ये दिया है हमारा पंद्रहवां क्वेश्चन, राम रावण युद्ध के समय विभीषण क्यों चिंतित थे? तो इसका आंसर लिखेंगे हम, हे प्रभु रावण युद्ध की सभी वस्तुओं से युक्त है और आप पैदल युद्ध कर रहे हैं, ना तन पर कवच है और ना पैरों में जूते, फिर आप कैसे, फिर कैसे आप रावण से युद्ध जीत पाएंगे? इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका सोलह है। तो सोलहवां क्वेश्चन ये दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर लिखा है चतुरंगनी सेना से आपका क्या आशय है या क्या समझते हैं? तो इसका आंसर लिखेंगे ये वह सेना जो हाथी घोड़े रथ पैदल माध्यमों से युद्ध करते थे। इसके बाद सत्रह है, वो ये किसके पास थी? रावण के पास। सिंह शब्द के आपको दो पर्यायवाची लिखना है और उनका प्रयोग करना है। तो सिंह के दो पर्यायवाची शेर और वनराज हो जाएगा। तो यहाँ पर इसका प्रयोग कर देंगे, मोहन ने जंगल में शेर देखा और जंगल का राजा वनराज है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका अठारह है। तो ये दिया गया है, इसका इसका भावार्थ आपको लिखना है। तो इसका भावार्थ ये दिया गया है, इसको अच्छे से देख लेंगे आप। शारीरिक बल, विवेक, दम और परोपकार इस विजय रथ के घोड़े हैं जो क्षमा, दया और समता रूपी डोरी के रथ को जोड़े हुए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये आपका क्वेश्चन है अठारह है। और अगला क्वेश्चन ये आपका उन्नीसवां क्वेश्चन है, इसको देख लीजिए क्या लिखा है। तो प्राचीन काल में होने वाले युद्ध और वर्तमान में होने वाले युद्धों में क्या अंतर है, ये आपको बताना है। तो प्राचीन युद्धों में तलवार, धनुष और हाथियों का उपयोग होता था और रणनीतियाँ सरल होती थीं। आधुनिक युद्ध में मिसाइल, टैंक और विमानों का उपयोग होता है और रणनीतियाँ जटिल होती हैं। प्राचीन युद्ध स्थानीय प्रभाव डालते थे, जबकि आधुनिक युद्ध हैं वैश्विक स्तर पर प्रभाव डालते हैं। वैश्विक मतलब विश्व में।
अगले क्वेश्चन पर पहुंचने से पहले आपको एक जानकारी देना चाहते हैं कि अर्धवार्षिक और जो वार्षिक आपके पेपर होंगे उनके पेपर आपको यहाँ पर मिलेंगे हल सहित, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सबसे पहले वीडियो मिल सके। अगला क्वेश्चन बीसवां देख लेते हैं। तो ये बीसवां क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, इसमें लिखा है रावण की सेना के विषय में आपको विस्तार से जानकारी देनी है, तो इसको अच्छा यदि हमें सभी एटग्रेड किताबों के उत्तर देखने हैं तो हम किस प्रकार से देखेंगे, तो आपको क्या करना है, जिस प्रकार से ये वीडियो चल रही है हमारे चैनल पर, तो इस प्रकार से इसका नाम है जो TAIYARI JEET, तो इस पर आपको दबा देना है। जैसे ही आप इसको दबाएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कि नया यहाँ पर पेज आ जाएगा। इस पेज में आपको क्या करना है, यहाँ पर आप पेज पर देख सकते हैं, यहाँ इसको थोड़ा ऊपर करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पर प्ले लिस्ट, इस प्ले लिस्ट पर आपको दबा देना है। जैसे ही आप इस प्ले लिस्ट पर दबाएंगे तो दूसरा पेज यहाँ पर आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये पेज आ चुका है। इस पेज में आप देख सकते हैं कि आपके यहाँ पर सब्जेक्ट दिए गए हैं, जिस भी सब्जेक्ट का आपको हल देखना है तो आप उस पर दबाएंगे। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर गणित पर दबा देते हैं, तो आपने गणित पर दबाया तो यहाँ पर देख सकते हैं गणित के सभी वीडियो यहाँ पर आ चुके हैं। जिसको भी आप देखना चाहते हैं उस पर आप क्लिक करेंगे वो देख।